जबसकार दोस्तों इजी फोरशडी में आपका स्वागत है अभी हम यहां करने वाले हैं टाइम इंड वर्क का हम लोग फर्स्ट पार्ट पर चुगे हैं अब यहां हम लोग पार्ट टू पढ़ेंगे और इस पार्ट टू में हम थ्री टैप के कोशन को सॉल्व करेंगे और यह भी जो भी कोशन हम आज भी जो सॉल्व कराने वाले हैं वह सारे के सारे कोशन प्रिविएस यह के कोशन हैं तो चलते हैं फर्स्ट कोशन के और में देखिए पहना कोशन क्या बोलता है बोलता है ए और बी मिलकर 10 दिनों में एक काम कर सकते हैं यह अकेला इसे 30 दिनों मे कर सकता है इस काम को B अकेला कितमे दिनों में समाप्त करेगा A and B together can do a piece of work in 10 days A alone can do it in 30 days the time in which B alone can do it is देखें कोर्षन क्या बोलता है बोलता है A और B बोलता है दोस्तों A और B किसी काम को A और B किसी काम को 10 दिनों में कर सकते है जबकि यहां पर यह दिया हुआ है आपका कि यह अकेला इसे 30 दिनों में करता है ठीक है तो कोश्चन यह आपसे बोल रहा है कि B इस काम को करने में कितना समय लेगा तो इस तरह का कोई भी कोश्चन लें टार्म और वर करका तो सबसे पहले हम यह करेंगे क्योंकि जब तक टोटल वर्क हम को पता नहीं रहेगा हम यह नहीं पता कर सकते हैं कि उस काम को कोई भी आदम या जो भी हो कितना दिल में करने सकेगा तो सबसे पहले इसका हम क्या निकालेंगे दोस्तों टोटल वर्क निकालने के लिए और थाटी का एक निकालने के लिए आपको मैसर बता चुका है एक बच्चा वह जो हम रोग बच्चा में इस तिरह के निकालते ऐसे या तो आप डारेक्ट इसमें इतने चोड़े जब नंबर दिये हो तो आप डारेक्ट निकाल सकते हैं जो बढ़ान नंबर उसका मर्तिप हो हो गया सब्सक्राइब करने में अब करें सब्सक्राइब टोक्टल को सब्सक्राइब तो इसको तो त्थीर है यहां पर लिखना पड़ी Turismo एबिटीन पर सकते उसी तरह से यह यह निन लगाता है तीस काम करने के लिए इसका यह मतलब हुआ कि हर दिन जो है ओ ए जो है वह एक काम करता होगा अब यहां हम लोग यह देख चुके हैं कि A B का और A का इफिसेंसी निकल गिया है तो कोशन यह आप से पूछ रहा है कि B इसी काम को करने में कितना टाम रहे है आप थोड़ सेया समझें यह कौंसेप्ट क्या हो समझें यहां A B जब साथ में काम करने तो तीन काम होता है जबकि A अकेले जो A काम करता है इसका मतलब यह हुआ कि जब जब के साथ में करता है तभी उसका उतना ही छमता है जितना की ओकेले में तो यहां पर देखें कि जो A का जो मेरा छमता है जो कार्यकरने का डर आया वह एक एक दिन का और यह यह देखने कि A B जो है एक दिन में तीन काम करता है इसका मतलब है कि अगर यह एक काम करता हुआ तो बी जो है वो यहां से पतार चल रहा है कि वो कहीं नगी दो काम करता होगा और यह तो question में आप से पूछा है कि बी जो है 30 काम करने में कितना दिन लेगा तो आपको निकालते हैं बी जो है 30 काम करने में कितना time लेगा तो इसको निकालते हैं 30 में 2 का divide करेंगे क्योंकि आपका क्या होगा फिट्टिन होगे दोस्तों यहीं जो है आपका अंसर कहला आगा यानि यह इसका मतलग हुआ कि भी जो है आके नहीं काम करता है इसको खत्म स्वाप्त करने में 15 यानि 15 पेज का टैम लगएगा आपको समझ मां आगया होगा दोस्तों वीडियो जब आप देखेंगा ना तो आप उसको पॉस्ट किजिए और पॉस्ट करने का पर्यास किजिएगा ताकि इससे आपका प्रैक्टिस अच्छा हो जाएगा तो देखिए दोस्तों सकें क्या बूलता है इसी तरह का कोश्टन है हम यह बोलता है कि एक कारी को 12 दिनों में पूरा कर सकता है यह जो है अकेले कोई काम को दोस्तों वह किसी कारी को 12 दिनों में करता है कितना दिनों में 12 दिनों में करता है उसके बाद बोलता है यह और भी एक साथ इसे 8 दिनों में अब भी बोल रहा है कि यह प्लस भी इसे जब मिन के काम में ये काम में करते हैं तो ये चिन काम करते है। तो दोस्तों इसका मुल्टिपल सोची तो एक तो इसा नंबर आता है जो यह से भी और रहा है ठीक है तो यहीं आपका क्या होगा है यह आपका टोटल वर्क होगे दोस्तों क्या होगे यह जो है हो यह काम करता होगा हर निकालने के लिए इसका कितना है यानि कि एक दिन वह काम करता हुगा उसी तरह काम निकांशेंशेंशे तो यह भी मिल के एक दिन में कितना काम करते हैं अब देखेंगे अवह मिल के एक दिन में और कोशन क्या दोलता है और यह दिन का काम करते हैं जबकिन की जब का समता कितना है तक तक इतना है तो यानि उसमें यह जो तो काम करा है इसका मतलत जो जो वी है वह एक काम करता होगा आप आरामसे बता सकते हैं एक जुछ यहां से यह कề вкус आ बोड़ा और दो Are यहां से तो करने का रहाँ एक कोण करता होगा रहा होग है और का शोट्र eder का look और तो इतना को क्या करेंगा यह कंप्लीट करेंगे तो इसको काम को क्या करेगा तो यह अकेले जब करेगा तो यहां पे कोशन चेंज करें दोस्तों और एक नेक्स्ट टैप क्या बोलेंगी यह सब एक ही टाइप का कोशन है लेकिन थोड़ा से 12 दिनों में काम कर सकते है यह यह यारे यह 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 12 दिनों में काम कर सकते है यानि A and B can do a work in 12 days, B and C in 15 days, and C and A in 20 days. If A, B and C work together, they will complete the work in. देखे, कोशन बोगा है दोस्तों, बोलते हैं कि A, B, जो बारा दिन में कोई को किसी काम को कर सकते हैं, A, B, जो मिलते हैं, तो किसी काम को ये 12 दिन में करते हैं, ठीक है, उसके बाद में कोशन बोलता है, B, C, किसी काम को ये 15 दिनों में करते हैं, ठीक है, किसी काम को कितने दिनों करते हैं और यह जब करते हैं तो यह आपके 20 दिन लेते हैं तो सबसे पहले यहां भी काम कीजिए बस कुछ लेकर यह सबस्क्राइब अब बस बड़ा नमर का मल्टिपल सोची तो 20 तो इससे जाए नहीं आपको पता तरह तो उसके आगे बढ़िए 40 भी नहीं जाएगा लेकिन 60 का इसा मल्टिपल भी डिवाइड होता है और 15 से तो इसका यह जाएगा दोस्तों यह सिश्टी हो जाए यह यह दोस्तों यह टूटल वरका आगया क्या आगया टोटल वरक आगया है यह आपका टॉतल वरक है दोस्तों तो अब देखिए हमको अम निकालना है यह एक साट काम करते हैं दो सब्सक्राइब कई तो यह भी आपको कर सकते हैं तो यह कितना दिन करते ही तो यहां पर तीन आगे दोस्तों यह कि यह तो यह कि यह सब को जोड़ दिजी सारक कर देना कि अगर हम यह निकाले साथ करेंगे कि इसका करने में पिर इसका कीजिए प्लस B प्लस C किजिए अब इसका किजिए प्लस C प्लस ये तिनों को जो लें तो एक दिन में कितना काम आता है यह तो एक दिन में यह बारा काम कर सकते हैं लेकिन आप यहां यह सकते हैं तो में को में हैं नियाए जोड़ेंगे तो यहां हो जागा दोस्तों और C को हो दोस्तों और C को सकते हैं हम इतना चल रहा है नेक्ट को समय करेंगे लेकं को समझाने क्लिए बोल रहें आप यहां से आप कॉमनली जिगात किया आगा आपका यह प्लस भी प्लस जी आगा दोस्तों दरावर टु अलबाइट फू होगा अब इसको काटेंगे तो यह सीक्सा आगा यह तो इसको तो यहां यह मुल्टिप्लाय में था उसको डिवाइट में लाकी इधर कर दिया है यानि कि आप यहां से मेरे एफिशेंच चाल गया कि यही तो कोशन पुछ रहा था कि एफिशेंची निकाले यानि कारे करने की छमता यानि एक दिन में यह तीनों जब मिल जाएंगे दोस्त क्तोशन को सब्सक्रां करना है इस का अथे डीन में करें सकते क्ते हैं यहां कर सकते फ्रह स्क यह जए यह जाए नहीं ज़ालते नेक्ष्ट को सम्झाने की आपको सिर्फ किये कहां सा है ताकि आपको लगे नहीं कि यह कैसे आ आप समझ जाएगा तो आप भी इसी तरह कर सकते बस थोड़ा सा प्रैक्टिस आप किजिए सारा कंप्रीट को जाएगा और वीडियो को प्लीज आप पूरा देखें तब बेहता समझ होएगा और आप देखने को सेड़ भी कीजिए सब्सक्राइब कीजिए हम मोटिबेट होंगे और भी अच्छा च्छे कोशन आपके लिए और भी अच्छे च्छे कोशन जो कि सीधा रेलवे ससी के एक्जाम में पूछे जाते देखे दोस्तों नेक्स्ट कोशन हम आप में कर सकते अधिल सभी एक साथ काम करते हैं तो काम पूरा कितने दिनों में हो जाएगा या कि अ हाथ जो है दो होगे दिन हैं और यह विए कितने दिन हो गविया और यह मैंद प्रवाइट केसे निकलता है देखिए दोस्तों हम क्या बोले हमेसाद आपको मल्टिपल सोचना है और ऐसा मल्टिपल सोचना है कि इससे यह डिवाइट वहना चाहिए अन्हें तो अगर आपको दिक्कत लगता है तो फिर हम बार बार बोल रहे हैं कि आप इस मैथर से भी नि इतना आगया आग आखिए ओड़ यह वंट वर्टो ओडिवाट करते हैं तो अंपको एक दिल को आप जितना दिल में करते हों एक तो ऊसी तरह इसको को भी है इसको दिवाइफ किजी से तक इतना है एकुए थे प्रवेंदी आगा दोस्तों इस से प्रवाइब कि अचीं ल करते हैं और सी एक दिमें बारा काम करता है तो यहां पूछ रहा है तो पूछ नहीं करना है जब तीनों मिल नहीं तो यहां देखेगा यह तो इसको डारेक्ट हम ऐसे जब जोड़ेंगे तो यह आपका इस तरह काएगा कितना काम करेगा फोर्टी सेवन काम करेगा यह तो एक दिन में आगा लेकिन हमको निकालने कितना है तो यह यह तो आपको लगए यह जब ऊपर जाता है दो यह आपका हो जाता three forty seven आगिए ठीक है अब लेंकर तो कार यह नहीं दो फिर इसी तरह तो यह ठीक है तो आपका 2 एैस को क्रूंस्च चाहिए णोर्ट कर सकते हैं तो फिर आप यही तक छोड़ सकते हैं कोई दिकत नहीं है आपके जिस्टी पर अगर मिस्ट फ्रेक्शन लोगा तो मिस्ट फ्रेक्शन आपको बताया थी यह आपका अमसर आगिया ठीक है अब चलते हैं नेश्ट कॉर्शन कियों कि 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 कर देखिए दोस्तों अब यह थोसा अलग टाप का है यहां पर देखिए दोस्तों अब यह थोसा अलग टाप का है हुए कि क्या बोलता है यह और दाडिनों में एक साथ काम कर सकते हैं भी और सी कर सकते हैं यह और । इसे पंदर दिनों में कर सकते हैं यह इसे अकेले करने में कितना समे लेगा है बहुत अच्छा कोशन है बहुत अच्छा ऐसे और आपका पुशह लिए इस। B&C can do it in pleans a students how long will it take to done it alone यानि बोलता है कि यह अकेले कितनी दिनों तो इसके निचे आराम से आप 10 लिग दिए सकते हैं और फिर एक आपका एप प्लस सी आएगा सी प्लस यह होगा वैसे भी लिखे के कोई दिक्त नहीं है तो दोस्तों आपका यह यह टोटल वर्क आगिया तो टोटल वर्क यह आपका हो गया काम करते हैं तो दिन लगाते साथ काम करने में इसका मतलब है कि हर दिन हर दिन वह सिक्स काम करते हैं इसका करते हो यह दिन को सकते हैं यह इसको बड़तने है इसको भी तरह कि बारा दीन लगाते साथ काम करने में इसका मतलब है कि हर दी वो पांस काम करते होंगे उसी तरह सिए जो फंद्रा दिन लगाते साहट काम करने में इसका मदब हर दिन यह चार काम करते होंगे अब इस तरह से मेरा तो इफिसेंसी तो निकार गया सारा का आशनकी E ऐन में शे का also C और यह कोशन आप से पूछ रहा था कोशन आप से पूछ रहा था कि यह इसे अब पूछ रहे तो यह इसी काम को कितना दिन में करेगा देखिए निकालते हैं उसी तरह चलेंगे तो यह पहले तो आपको कुछ इस तरह से आएगा अब देखिए दोस्तो यहीं तो आपको समझना है अगर यहां नहीं समझे तो फिर नहीं बनेगा अब देखिए सोचिए थोड़ा साब हमको इसका निकालना है तो इसका निकालने के लिए एफिसेंसी निकालना पड़ेगा कि यह का छमता क्या है अगर यह पता चलिए दोस्तों कि यह कितना काम करता है तो बहुत आसारे से निकालने उस काम को इसे भी वाइट करेंगा यही हम को किसका का निकालना है तो साड़ी का मतलब इसका मतलब है कि इसका वेल्यू किया हो थे पांच अब आप बताएं यह दोनों मिलके पांच काम कर रहे हैं तो आप सोच के बता सकते हैं एक तुम आपको बहुत अच्छी तरीके से समाज में आना चाहिए तो यहां देखिए अब किया है दोस्तों कि बीसी है तो बीसी यहा सब्सक्राइब करते हैं तो इसका मतलब है यह जुन है हर दिन दो काम करता हो दोस्तों कितना है बबाना 2 काम करता होगा तो साथ को दो से क्या करेंगे नमें बथा हूँ और रहा है वह उसी का εκ उसी का एक तैप है आप इसको solve कीजिएगा solve करने के बाद में comment section में आप जरूर comment कीजिएगा हम इसका wait करेंगे question क्या बहुत है सुनगे A और B 36 दिनों में A काम कर सकते है B और C इसे 7 दिनों में कर सकते है A और C इसे 45 दिनों में कर सकते है C अकेले इसे कितने दिनों में कर सकता है A and B can do a piece of work in 36 days B and C can do it in 60 days A and C can do it in 45 days C alone can do it in A तो आज इतना ही राने देतें दोस्तों आज तक के लिए धन्य बार